प्रभु का धन्यवाद करूँगा, उसकी संगति में सदा रहूँगा। साथ चलूँगा मैं जय जरूर पाऊँगा, साथ चलूँगा मैं जय जरूर पाऊँगा, प्रभु का धन्यवाद करूँगा।
आज का संदेश प्रभु के दास Joe C Abraham Assam से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर का नाम की महिमा हो। आप सभी को और एक बार शुभ संदेश में हार्दिक स्वागत करता है। आइए आज का मनन के लिए हम लोग पढ़ेंगे पतरस का दूसरा पत्री तीन अध्याय उसका चौदह से सोलह तक। दूसरा पतरस तीन का चौदह से सोलह पद तक। इसलिए हे प्रियो, जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यत्न करो कि तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो और हमारे प्रभु के धीरज को उद्धार समझो, जैसा हमारा प्रिय भाई पौलोस ने भी उस ज्ञान के अनुसार जो उसे मिला तुम्हें लिखा है, वैसे ही उसने अपनी सब पत्रियों में भी इन बातों की चर्चा की है, जिनमें कुछ बातें ऐसी है जिनका समझना कठिन है और अनपढ़ और चंचल लोग उनके अर्थों को भी पवित्र शास्त्र की अन्य बातों की तरह खींच तान कर उन्हें ही नाश का कारण बनाते हैं। पिछले सप्ताह हम लोग देख रहे थे तीन अध्याय उसका ग्यारह से सोलह पद तक, और यहाँ का विषय है कि भविष्य को देखते हुए हम इस दुनिया में हम लोग जीना है। और हम लोग देख रहे थे कि ये वर्तमान काल का आकाश और पृथ्वी ऐसा आग के लिए रखे हुए हैं। आग में ये सब पिघलने वाले हैं और हम एक नया आकाश और नया पृथ्वी का इंतजार करता है और हम उधर रहने वाला लोग हैं। वो हमारा धन्य आशा है। इस दुनिया में हमें आज धार्मिकता नहीं देख सकता है, लेकिन धार्मिकता वास करने वाला एक नया आकाश और नई पृथ्वी हमको मिलेंगे और हम विश्वासी लोग उधर रहने वाला है। और इसलिए हमारा ऐसा एक आशा हमारा है और इसलिए हम लोग इस दुनिया में कैसे रहना है वो हम लोग आज हम लोग पढ़ा चौदह से सोलह पद तक। हम लोग जागते रहना है और तैयार रहना है। चौदह पद में हम पढ़ा, इसलिए हे प्रियो, जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यत्न करो कि तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। इधर इन बातें बोलने से जो पतरस जो 11 से 13 पद तक जो बोल रहा था उसी के बारे में है, जो हम लोग पिछले सप्ताह में हम लोग देखा हमारा वो उस धन्य आकाश जो आशा के बारे में। इसलिए प्रेरित पतरस ऐसे कहता है कि इसलिए हे प्रियो, जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यत्न करो। ऐसा एक आशा हमारा है, इसलिए हम लोग यत्न करना है, बहुत मेहनत से हम लोग कोशिश करना है। एक अध्याय पाँच पद में मैं इसे पढ़ता था, पढ़ा था कि इस कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके, और एक अध्याय दस पद में भी हम लोग वो बात देख सकते हैं। इस कारण है भाइयों, अपने बुलाए जाने और चुन लिए जाने को सिद्ध करने का भली भांति यत्न करते जाओ। मसीही जीवन में हम लोग यत्न करना है, हमें इस प्रकार का एक धन्य आशा है, इसलिए हम लोग यत्न करना जरूरी है। और किस विषय के लिए यत्न करना है? तो यत्न करो कि तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। पहले बात है कि हम परमेश्वर के साथ शांति में रहना या मेल में रहना है। और कैसे हम लोग उस प्रकार शांति में रह सकता है, हम लोग इधर देख सकता है कि उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। हम लोग निष्कलंक रहना है और निर्दोष रहना है। ये हमारा पवित्र जीवन के बारे में हम लोग इधर देख सकता है। ऐसा एक बड़ा आशा हमारा है और इसलिए हम लोग इस दुनिया में रहने का समय में पवित्रता में एक जीवन को हम लोग जीना है। ये परमेश्वर हमारा जीवन से चाहता है। दो अध्याय तेरह पद में हम लोग झूठी शिक्षकों के बारे में हम लोग देख सकता है। उनके बारे में ऐसा लिखा है, ये कलंक और दोष है। उनके बारे में झूठी शिक्षक लोग जो है वो लोग कलंक है, दोष है, लेकिन हम विश्वासी लोग, सच्चे विश्वासी लोग ऐसे नहीं होना है। हम लोग निष्कलंक और निर्दोष होना है। और पंद्रह पद का शुरुआत में हम ऐसे पढ़ता है, और हमारे प्रभु के धीरज को उद्धार समझो। प्रभु धीरज कर, करता है, वो इंतजार करता है कि और भी लोग उद्धार पाए, प्रभु में आए। प्रभु का आगमन अब अगर देरी होता है तो उसका कारण यह है कि प्रभु का करुणा है, और भी लोग उद्धार पाने के लिए वो इंतजार में बैठे हुए हैं। तीन का नौ पद में मैं हम पहले पढ़ा था, प्रभु अपनी प्रतिज्ञा के विषय में देर नहीं करता, जैसी देर कुछ लोग समझते हैं, पर तुम्हारे विषय में धीरज धरता है और नहीं चाहता कि कोई नष्ट हो, वरन ये कि सबको मन फिराव का अवसर मिले। प्रभु इसलिए इंतजार करता है कि जो अविश्वासी लोग हैं वो लोग उद्धार पाए, और विश्वासी हम लोग जो है वो लोग हम लोग पश्चाताप करें और एक अच्छा मसीही जीवन हम लोग जिए। और पंद्रह पद में हम और ऐसा पढ़ता है, जैसा हमारा प्रिय भाई पौलोस ने भी उस ज्ञान के अनुसार जो उसे मिला तुम्हें लिखा है। इधर पौलोस के बारे में भी पतरस कहता है। पौलोस के बारे में ऐसा पतरस कहता है कि जैसा हमारे प्रिय भाई पौलोस, और इस विषय में के विषय के बारे में पौलोस भी लिखा था। ऐसा उदाहरण के तौर पर रोमियो का पत्री दो का चार पद में ऐसे पढ़ता है, पौलोस लिखता है, क्या तुम उसकी कृपा और सहनशीलता और धीरज रूपी धन को तुच्छ जानते हैं? क्या ये नहीं समझते कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन फिराव को सिखाती है? और हम लोग सोलह पद में पढ़ता है, वैसे ही उसने अपनी सब पत्रियों में भी इन बातों की चर्चा की है, जिनमें कुछ बातें ऐसा है जिसका समझना कठिन है और अनपढ़ और चंचल लोग उनके अर्थों को भी पवित्र शास्त्र की अन्य बातों की तरह कीस कीस तान कर अपने ही नाश का कारण बनाता है। पौलोस हो, पतरस हो या बाकी जो लोग, जो पवित्र शास्त्र लिखने वाला लोग हो, परमेश्वर उसको दिया हुआ वचन के अनुसार परमेश्वर की प्रेरणा से ये लोग लिखा है। लेकिन ऐसा कुछ लोग है जैसा इन जो ये दूसरा पतरस में झूठी शिक्षकों के बारे में हम लोग देख सकते हैं, ऐसा बहुत सारा लोग है उन वचनों को क्या करता है, खींच तान कर अपने ही नाश का कारण बनाता है। ऐसा ये वचन को उल्टा लोगों को सिखाता है। ये अपना फायदा फायदा के लिए ये लोग ऐसे करता है। आज दुनिया में ऐसा झूठी शिक्षक लोग बहुत है और वचन का शिक्षाओं को उल्टा सिखाता है और ये लोग वो अपना फायदा के लिए, अपना कमाई के लिए वो काम करता है। और प्रभु हमें सहायता करे इन अंतिम समय में। प्रभु हमें एक बड़ा आशा हमें दिया है और इसलिए इस दुनिया में हम लोग एक पवित्र जीवन जीने के लिए पूरा यत्न करेंगे और वचन की सच्चाई को समझने के लिए कोशिश करेंगे और उस सच्चाई में हम लोग आगे बढ़ेंगे। उसके लिए प्रभु हम सभी को, आप सभी को सहायता करे। परमेश्वर का नाम की महिमा हो।